Hello friends, क्या आप जानना चाहते हैं कि MONEY क्या होती है और MONEY के क्या-क्या इंपॉर्टेंट फंक्शंस होते हैं? तो आपको ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना चाहिए, क्योंकि जब भी आप ECONOMICS स्टडी करते हैं तो ECONOMICS में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है, वो है MONEY. कॉमर्स स्टूडेंट के लिए हमेशा से MONEY एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहा है और उसको जानने के लिए बहुत सारी क्यूरियोसिटी भी रही है। तो अगर आपको ये जानना है कि MONEY क्या है और इसके क्या-क्या फंक्शंस हैं, तो आपको ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना चाहिए। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि money is anything which is generally accepted as medium of exchange, used as measure of value, standard of deferred payment and store of value is called money. तो ये एक फंक्शनल डेफिनेशन कहलाती है MONEY की, जिसमें हम उसके सारे फंक्शंस को कंबाइन करके MONEY को डिफाइन करते हैं। पर मैं आपको एक बहुत छोटी सी डेफिनेशन बताने वाला हूं, आप इसको आसानी से लर्न कर सकते हैं और इसको हम लोग लीगल डेफिनेशन of MONEY भी बोलते हैं। जब भी कभी आपको एग्जाम में इसकी डेफिनेशन लिखनी हो तो आप हमेशा लिख दीजिए heading legal definition of money और उसके बाद ये एक स्टेटमेंट में इसको डिफाइन कर दीजिए। तो क्या है सबसे छोटी डेफिनेशन of MONEY? वो है money is anything that our law says is money. तो ये है एक स्टेटमेंट में डेफिनेशन of MONEY. इसका मतलब क्या होता है? तो आप किसी भी ऐसी चीज को MONEY बोल सकते हैं जिसको हमारे देश का लॉ MONEY डिक्लेयर करता हो। जैसे कि जो करेंसी हम यूज करते हैं वो just a piece of paper होती है, पर उसको हम लोग क्या बोलते हैं? MONEY. क्यों? क्योंकि हमारे लॉ ने उसको MONEY की कैटेगरी में रखा है। अब ये पेपर भी हो सकता है, क्लोथ भी हो सकता है, प्लास्टिक भी हो सकती है। ये डिपेंड करता है कि आपके लॉ ने किस चीज को MONEY की कैटेगरी में रखा हुआ है। तो है ना आसान डेफिनेशन? मुझे पता है कि आपको ये डेफिनेशन काफी आसान लगी होगी। एक और एक छोटी सी डेफिनेशन है, मैं उसको भी बता देता हूं आपको। Money is what money does. ये भी एक स्मॉल डेफिनेशन है जो अपने में ही सब कुछ डिफाइन कर देती है। यानी ऐसी कोई भी चीज MONEY कहलाएगी जो MONEY के सारे फीचर्स को फुलफिल कर सके। तो ये दो डेफिनेशंस आप लिख लीजिए, इसको अच्छे से याद कर लीजिए, ये आपको फ्यूचर में काफी बेनिफिट्स देने वाली है। अब हम लोग ये जान लेते हैं कि MONEY के फंक्शंस क्या-क्या हैं, MONEY अपने कौन-कौन से फंक्शंस को पूरा करती है। सबसे पहला है प्राइमरी या बेसिक फंक्शंस, और फिर सेकंड कैटेगरी में है सेकेंडरी फंक्शंस। तो प्राइमरी फंक्शंस में सबसे पहला जो फंक्शन है वो है medium of exchange. Barter system की एक बहुत बड़ी समस्या थी Lack of double coincidence of want, यानी पहले बायर्स और सेलर्स को आपस में ढूंढना पड़ता था कि वो एक दूसरे का सामान परचेज और सेल करें, पर MONEY जब से आ चुका है तो डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट की प्रॉब्लम MONEY ने सॉल्व कर दिया है। अब किसी भी सेलर को किसी दूसरे सेलर को फाइंड आउट नहीं करना पड़ता है, वो अपने गुड्स को आसानी से सेल करते हैं, MONEY अर्न करते हैं और उस MONEY से जो भी चीज़ों को परचेज करना होता है उसको आसानी से परचेज कर लेते हैं। यानी MONEY एक बहुत इजी मीडियम है एक्सचेंज का, चाहे वो गुड्स का हो या सर्विसेज का हो। सेकंड है मेजर ऑफ या unit of value. Barter system की ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी कि उस समय कोई भी मेजर या यूनिट ऑफ वैल्यू नहीं होती थी, पर MONEY के आने से गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू को मेजर करना बहुत ही आसान हो गया, क्योंकि अब हम हर चीज को उसकी प्राइस से कंपेयर कर सकते हैं। ये पेन टेन रुपीस का है, ये शूज आपके फाइव हंड्रेड रुपीस के हैं, यानी हमने हर एक कमोडिटी को उसकी प्राइस दे रखी है, जिससे एक्सचेंज करने में किसी को कोई भी इश्यूज नहीं होते। कोई भी ये नहीं बोलता कि हमारा सामान महंगा है, कोई ये नहीं बोलता कि हमारा सामान सस्ता है। Next is secondary functions. Primary function के साथ साथ MONEY काफी सारे सेकेंडरी फंक्शंस भी परफॉर्म करती है, जिसमें पहला है स्टैंडर्ड ऑफ डिफर्ड पेमेंट, यानी MONEY का इस्तेमाल करके आप फ्यूचर में पेमेंट्स कर सकते हैं। डिफर्ड का मतलब होता है फ्यूचर पेमेंट्स, या क्रेडिट ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं। ये भी एक बार्टर सिस्टम की बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी जिसको MONEY ने दूर कर दिया। आज के समय में क्रेडिट ट्रांजैक्शंस करना पॉसिबल है, क्योंकि आजकल हम हर चीज MONEY के कंपैरिजन में करते हैं। पहले हमको गुड्स को स्टोर करना पड़ता था, गुड्स को लंबे समय तक आप स्टोर कर नहीं सकते थे और उसकी वैल्यू लगातार डिक्लाइन भी होती थी, इसलिए फ्यूचर में पेमेंट करना गुड्स के कंपैरिजन में बहुत ही डिफिकल्ट होता था। पर जब से MONEY आ गई है, आप आसानी से सामान को बेचकर फ्यूचर में पेमेंट्स कर सकते हैं बाय अर्निंग द MONEY. और सेकंड है आपका store of value. Store of value का मतलब है कि आप MONEY का इस्तेमाल करके वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपका production of goods and services बहुत अच्छा है, आप उसको सेल कर दीजिए, उससे MONEY अर्न कर लीजिए, उसको प्रॉपर जगह पर स्टोर कर लीजिए या इन्वेस्ट कर दीजिए, जिससे आपकी जो वेल्थ है वो मेंटेन रहेगी और साथ-साथ में बढ़ेगी भी। इसीलिए MONEY का इस्तेमाल हमेशा वैल्यू को स्टोर करने में और वेल्थ को इंक्रीज करने में किया जाता है।
तो ये हैं आपके primary and secondary functions of money. अगर आपको ये इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो अच्छा लगा हो तो फ्रेंड्स के साथ बिल्कुल इसको शेयर करना ना भूलिएगा और हमारा चैनल mission commerce जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए विथ बेल आइकन, ताकि आपको ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलते रहें और आप हमारे वीडियोस आगे भी देखते रहें। तब तक के लिए थैंक यू।